हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का। आज हम बनाएंगे व्रत स्पेशल टिक्की। इसके लिए हमने ये चार उबले हुए आलू लिए हैं जिन्हें हमने छील लिया है। और आज हम टिक्की में फिलिंग करेंगे, यानी हम भरवा टिक्की बनाएंगे। तो उसके लिए सबसे पहले हम इन आलूओं को ग्रेट कर लेंगे। आप चौड़े साइड से ग्रेट करना ताकि हमारे जो आलू के लच्छे हैं वो थोड़े चौड़े और बड़े बने। ये देखिए इस तरह से मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए इस तरह हमने इन चारों आलूओं को ग्रेट कर लिया है और ये देखिए बड़े-बड़े लच्छे बने हैं इसके, तो इससे टिक्की काफ़ी अच्छी बनती है। और आप चाहें तो इसको शकरकंदी से भी बना सकते हैं, यानी स्वीट पोटैटो से भी बना सकते हैं। अब हम इसको बाइंड करने के लिए एक आधा कटोरी हमने इसमें सामक चावल का आटा लिया है। आप चाहे कोई भी आटा यूज़ कर सकते हैं। और इसमें डाल दिया हमने Rock Salt आधा चम्मच और एक चौथाई चम्मच काली मिर्च डाल दी है। अब इसका हमने इस तरह से डो तैयार कर लिया है। और अब हम फिलिंग के लिए सबसे पहले कच्चा नारियल जो होता है यानी Tender Coconut, उसको हमने ग्रेट कर लिया है इस तरह से। और इसको एक बाउल में हम पलट देंगे इस तरह। और हमने थोड़े से ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, ये बादाम और काजू और पिस्ता है जिसे हमने इस तरह से चॉप कर लिया था। ये मैं थोड़ा ज़्यादा बना रही हूँ फिलिंग क्योंकि मैं इसे स्टोर कर लूँगी, कुछ और बनाना होगा तो उसमें यूज़ करूँगी। आप चाहे तो थोड़ा सा भी फिलिंग के लिए ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। और अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी किशमिश और थोड़ी सी हरी मिर्च, यानी मैंने ये दो हरी मिर्च लिए हैं जिससे इसका टेस्ट काफ़ी बढ़ जाएगा। इस तरह अब हम इन्हें फिलिंग को मिक्स कर देंगे। आप चम्मच से मिक्स कर सकते हैं। और इसमें डाल देंगे आधा चम्मच हम नमक यानी Rock Salt और एक चौथाई चम्मच हम इसमें काली मिर्च डाल देंगे। Rock Salt यानी कि सैंधा नमक। और अब हम इसे अच्छी तरह से इस तरह हाथ से मिक्स कर देंगे सारा। और जो हमने डो तैयार किया था उसके हम बिल्कुल बराबर पीसेस कर लेंगे ताकि हमारी जो टिक्कियां हैं वो एक जैसी बने। अब हम इन हाथ से हमने इस थोड़े से टुकड़े को चौड़ा कर लिया है और इसमें हमने ये ड्राई फ्रूट फिल कर लिया है। इसमें हम अलग से एक किशमिश भी रख देंगे, ये मैंने डेढ़ चम्मच लिया है और एक अलग से किशमिश रख देंगे इसमें। कई बार फिलिंग करते हुए हमारी किशमिश थोड़ी कम डल जाती है तो एक स्पेयर भी हम इसमें डाल देंगे। और इसको इस तरह से बंद कर लेंगे और थोड़ा सा इस पर घी लगा के इसको हम टिक्की की शेप दे देंगे। ये देखिए इस तरह से हमारी ये टिक्की की शेप आ गई है। इसी तरह हम दूसरी भी टिक्की बना लेंगे। इस तरह हमने सारी टिक्कियों को बना लेना है।
और अब हम एक कढ़ाई में देसी घी गरम करेंगे। ये देसी घी जैसे ही थोड़ा सा गरम होगा हम इसमें अपनी टिक्कियों को डाल देंगे। हमने ये शैलो फ्राई की हैं, ये देखिए सारी टिक्कियाँ डाल दी हैं और शैलो फ्राई हो रहा है इसमें। तो अब ये जो साइड वाली होती है थोड़ी मोटी होती है, तो इसको फ्राई करने के लिए इस तरह हम पैन को थोड़ा घुमा देंगे ताकि जो हमारा घी है इन टिक्कियों पर भी लग जाए और ये साइड में सारी टिक्कियाँ हमारी फ्राई हो जाएं। ये देखिए ये गोल्डन ब्राउन हो गई हैं। अब मैं आपको टिक्की पलट के दिखा देती हूँ। इस तरह से ये एक पलटे से नहीं पलटी जाएंगे तो हम दूसरे पलटे का इस तरह से यूज करेंगे और इसको इस तरह आराम से पलट देंगे। ये देखिए काफी अच्छी फ्राई हो गई है ये। इसी तरह हमने ये सारी टिक्कियों को पलट देना है। अब ये थोड़ी कम हुई है फ्राई तो हम इसको दोबारा से बेक फ्राई कर लेंगे। ये देखिए इस तरह हम इसको भी देख लेते हैं। ये भी हमारी देखिए अच्छी तरह से गोल्डन हो गई हैं। इस तरह अब हमारी सारी टिक्कियां गोल्डन हो जाएंगी। आपने दोनों साइड से इन्हें अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। ये खाने में काफ़ी टेस्टी लगती हैं। इसमें जो किशमिश और हरी मिर्च का कॉम्बिनेशन है ये बहुत टेस्टी बनाता है इसे। तो मैं दोबारा मिलूंगी आपसे, तब तक आप इन टिक्कियों को बनाएं और इंजॉय करें। तब तक के लिए मैं इजाज़त चाहूँगी। बाय।